मेरा नाम sonali mukherjee है। पिछले कुछ दिनों में आप लोग मेरे बारे में जान रहे हैं और पढ़ रहे हैं।
ये है sonali mukherjee, जिनके ऊपर 2003 में तीन की 22 अप्रैल को एसिड अटैक किया गया था। एक हंसते खेलते लड़की, पढ़ाई में इतने अच्छी कि स्कॉलरशिप भी मिली थी उनको। कॉलेज जाने आने के रास्ते में उनके मोहल्ले के तीन लफंगे छेड़ते थे उनको। सोनाली ने अपने घर में इस बारे में बताया था। सोनाली की फैमिली भी बहुत सपोर्टिव था। उन्होंने उन तीनों लफंगे के घर में जाके उनको चेतावनी दे, दी थी। इस, ये बात ही सहन नहीं हुआ वो तीन दरिंदे को। गर्म का दिन था। गर्म के दिन में सोनाली और उसकी फैमिली रहती थी, सो, सोती थी रात को छत पे। इस बात की फायदा उठा के वो तीनों दरिंदे रात को छत पे जाके सोनाली के चेहरे पे पूरे एसिड की बोतल डाल देते हैं। एक लम्हे में सब खत्म। एसिड की कुछ बूंदें सोनाली के बहन और पापा के ऊपर भी गिरी थी। एक झटके में सब कुछ बदल गया। केस चला। इन तीनों दरिंदों में से दो को 10 साल का सजा हुआ, जो कुछ ही महीने के बाद जमानत के दौर दौरान ये लोग बाहर आ गए। और बाकी जो एक था वो नाबालिग था, इसलिए उनको उसको सजा ही नहीं हुआ। लड़ाई चलता रहा सोनाली की। 2012 में केबीसी के अंदर सोनाली सब सोनाली की एक पहचान मिली थी। इसके चलते ही इस एपिसोड के बाद सोनाली को मिला एक गवर्नमेंट जॉब जॉब। यहाँ तक नहीं, ये देखकर ही चित्तरंजन तिवारी, एक जो कि एक इंजीनियर है, सोनाली को मैरिज के लिए प्रपोजल दिया। सोनाली, अब सोनाली खुश है, नौकरी है, पति है और उनकी एक छोटी सी क्यूट सी प्यारी सी बच्ची भी है। एसिड अटैक करके आप किसी का चेहरा खराब कर देते हैं, लेकिन उनका आत्मविश्वास, उनका साहस आप कुछ नहीं छीन सकते। हैट्स ऑफ sonali mukherjee, हम सब लड़कियों के लिए इंस्पिरेशन।